नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले Bihar b.ed result 2024 को लेकर के, साथ ही एक नोटिफिकेशन जो कि एल एन एम यू की तरफ से जारी किया गया है, जिसमें अगर आपका आवेदन में कुछ भी त्रुटि रह गया था, कुछ भी गलतियां हो गई थी और उसे आप एडिट नहीं कर पाए थे, तो उसको आप अभी एडिट कर सकते हैं। एडिट आपको कैसे करना है ये सारी इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में हम देंगे, तो आप सभी जो है अब वीडियो में आगे शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिए। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए अपने दोस्तों के बीच तक। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको सिंपली bihar b.ed जो है सर्च कर लेना है गूगल के ऊपर आकर के। bihar b.ed का ये पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको जो है क्लिक करना रहेगा। क्लिक करने के बाद जो आप नीचे स्क्रॉल करके आएंगे, ये एल एन एम यू का जो है ऑफिशियल वेबसाइट b.ed शिक्षा शास्त्री के लिए जो खुल गया है। नीचे आप स्क्रॉल करके आएंगे तो सबसे पहले तो आपको सारा इन्फो दिखाई दे जाएगा कि आपका जो डेट ऑफ एडमिट कार्ड वगैरह, एग्ज़ाम वगैरह कब कब हुआ, ये सब कुछ आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट नोटिस के अंदर आप देखेंगे तो यहाँ notice regarding changing in category and gender of C E T B Ed application, ठीक है, एप्लीकेंट्स। तो आप अगर कुछ भी त्रुटि कर बैठे थे कैटेगरी और जेंडर में तो आप उसको बदल सकते हैं। बदलना कैसे है ये भी आपको बताएंगे। हालांकि ये कब से कब तक हो रहा है ये पहले हम देख लेते हैं। आपका जो चेंज करना है कैटेगरी वगैरह वो कब तक कर सकते हैं, तो दिनांक पच्चीस छः दो हज़ार को जो दो हज़ार चौबीस को जो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो हुआ था उसमें अगर कि, किसी भी तरह का जो अगर आपका त्रुटि है, यदि आपका जो है त्रुटि हो गया है, यानी कि यहाँ पे बताया गया कि कैटेगरी में त्रुटि है, उसको जो आप सुधार कर सकते हैं। और आपको जो है लिंक दिया गया है, यहाँ पे दिए गए लिंक के माध्यम से जो है दिनांक चार सात दो हज़ार चौबीस से लेकर के पाँच सात दो हज़ार चौबीस तक जो है कर सकते हैं। यदि जेंडर एवं श्रेणी, यानी कि आपका अगर मेल फीमेल में से कुछ भी अगर गड़बड़ हो गया है या फिर आपका कास्ट कैटेगरी दोनों में से त्रुटि अगर कुछ भी हो गया है तो सुधार करना है तो लिंक पर जो है दो बार फॉर्म भरना होगा। अगर आपका मान लीजिए कि दोनों ही गलत हो गया, लाइक अगर आपका कैटेगरी भी गलत हो गया है और आपका जेंडर भी गलत हो गया है, तो आपको दो बार फॉर्म जो है भर करके सबमिट करना होगा। और जिनका इसके अलावा भी कुछ त्रुटि लग रहा है तो वो भी भेज दीजिए। मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूँ। हालांकि एप्लीकेशन में दो चीज़ों के ऊपर ही ज़्यादातर सुनवाई की जाएगी, कैटेगरी और आपका जो है जेंडर को लेकर के, क्योंकि ऑफिशियली नोटिस कैटेगरी और जेंडर को लेकर के ही बताया गया है। कई लड़कों ने जो है फीमेल जो है सेलेक्ट कर लिया था फॉर्म भरते टाइम, तो उन सभी का भी जो करेक्शन हो जाएगा। हालांकि अगर इसके अलावा भी अगर कोई त्रुटि रह गई है तो आप जो है उसको सुधार करवा सकते हैं। अभी चलिए हम बैक टू ऑफिशियल वेबसाइट होते हैं। अभी देखिए यहीं पे जो है नीचे लिखा हुआ है link for gender and category correction, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करिएगा, क्लिक करने के बाद जो है आपका यहाँ पे मेल आईडी वगैरह जो शो करेगा ऊपर में, आप उस मेल आईडी से जो है इस फॉर्म को सबमिट करिएगा जो मेल आईडी आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के दौरान दिया था। अलग मेल आईडी से करिएगा तो सुनवाई नहीं होगा, क्योंकि उनको रेक्टिफाई नहीं हो पाएगा कि कौन सा मेल था नहीं था, वो सब वेरीफाई होगा, ठीक है। इसलिए उसी मेल से आप जो है इस फॉर्म को सबमिट करिए जो मेल आपने रजिस्ट्रेशन के दौरान दिया था। हालांकि दूसरे से भी दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। रिकॉर्ड, यहाँ पे रिकॉर्ड आप भिजवाना चाहते हैं अपने इस मेल के ऊपर, यानी कि आप जो अभी करेक्शन के लिए जो फॉर्म फिल करके सबमिट करेंगे, ये रिकॉर्ड क्या आप अपने मेल पे मंगवाना चाहते हैं, तो इसे टिक कर दीजिएगा आप सभी। टिक करने के बाद जो आपका एप्लीकेशन नंबर है बीएड का, यहाँ पे योर आंसर में आप अपना एप्लीकेशन नंबर लिख दीजिएगा। उसके बाद जो आपका सी ई टी बी एड का जो रोल नंबर होगा वो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा, ठीक है। अब आपको चेंज इन जेंडर में कराना है, कैटेगरी में कराना है। अगर जेंडर में कराना है तो जेंडर के ऊपर टिक करिएगा। Fill wrong information in the C E T B Ed 2024, कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आपने फिल किया है, क्या किया है जेंडर में, आप जेंडर सेलेक्ट कर लिए तब यहाँ पे दीजिएगा कि मेल और फीमेल आपको क्या कराना है। अगर फॉर्म पे फीमेल हो गया था मेल कराना तो यहाँ पे मेल लिख दीजिएगा। और करेक्ट इन्फो इज़, आपका जो गलत है, एक सेकेंड मैं आपको बता दूँ, ऊपर में बताया कि आपका क्या गलत हो गया है। ऊपर में आपने यहाँ सेलेक्ट कर लिया कि जेंडर गलत हो गया है, ठीक है। यहाँ पे क्या कर लिया जेंडर में आपने फीमेल कर लिया था क्या? अगर फीमेल कर लिया था तो यहाँ पे बोला जाए कि ठीक है गलत वाला ऊपर भरिए योर आंसर, और नीचे जो है करेक्ट इन्फो, अभी नीचे जो है मेल लिख दीजिए, क्योंकि ऊपर आपने गलती से फीमेल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है, गलत जो आपका डेटा है वो ऊपर वाले में भरिएगा, और जो सही करवाना है उसका यहाँ पे आंसर दे दीजिए कि हाँ हमको मेल कराना है। एम भी लिख दीजिए तो चलेगा, लेकिन हम आपको बोलेंगे कि पूरा वर्ड में सही सही लिखें। और करेक्ट इन्फो इज़ यहाँ पे बताया गया, वो तो आपको मैंने बता ही दिया। सपोर्टिव डॉक्यूमेंट अब आपको लगाना होगा यहाँ पे कि आपका जेंडर सही में गलत है तो उसको सुधार आपके सपोर्टिव डॉक्यूमेंट के बेसिस पे ही किया जाएगा। उस फाइल को आप अपलोड कर दीजिएगा। फाइल जो अपलोड करिएगा, लाइक आप आधार कार्ड कर सकते हैं जेंडर के लिए, आप अपना पहचान पत्र कर सकते हैं, वो अपलोड करके सबमिट कर दीजिएगा। अब ये जेंडर का आपका हो गया। अब मान लीजिए आपका कैटेगरी गलत हो गया था, जेंडर भी गलत है, कैटेगरी भी गलत है, अगर दोनों ही गलत हो रखा है, ठीक है, तो फिर आपको जो है यहाँ पे कैटेगरी वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करके यहाँ पे लिख देना कि कौन सा कैटेगरी आपने गलत फिल कर लिया था और सही कैटेगरी आपका क्या है, उसके लिए सपोर्टिव डॉक्यूमेंट अपलोड कर दीजिएगा। और ये फॉर्म को कहा गया है दो बार भर के भेजने के लिए, ठीक है। और क्यों भेजने के लिए दो बार बोला गया ये भी मैं आपको बताता हूँ। C E T B Ed twenty twenty four application can correct the wrong information filled in application form. Those candidate who have to make correct in both gender as well as category, जो दोनों में ही बदलाव करना चाहते हैं जेंडर और कैटेगरी, जिनका दोनों ही गलत हो गया वो लोग दो बार फॉर्म भेजेंगे, ठीक है। जिनका एक बार गलत होगा वो किसी एक में अगर गलत है, लाइक जेंडर में गलत है तो एक बार ही सबमिट करिए, कैटेगरी में अगर गलत है तो एक बार ही आपको सबमिट करने की ज़रूरत है। अगर दोनों में गलत होगा तो आपको दो बार ये गूगल फॉर्म सबमिट करने की ज़रूरत होगी। इसके अलावा कोई भी करेक्शन नहीं किया जाएगा, ऐसा बताया गया। और जो रिजल्ट है बीएड का वो 8 जुलाई को जारी किया जाएगा। आप सभी जो हमारे साथ बने रहिए, आपको रिजल्ट का भी हमने बता दिया है, बाकी करेक्शन का भी बता दिया है। इसके अलावा कुछ करेक्शन कराना है तो आ, मैं यही कहूँगा कि इनके ऑफिशियली मेल पे मेल करिए। हालांकि इसके अलावा कोई ऑप्शन वगैरह दिया नहीं गया है और दो ही चीज़ करेक्शन हो रहा है, जेंडर और कैटेगरी, इसके अलावा कोई करेक्शन नहीं है। हमने आपको शुरू में बोला है कि आप भेज दीजिएगा, बट यहाँ ऑप्शन में सिर्फ दो ही चीज़ का दिया हुआ है। तो सॉरी अगर आपका कुछ अलग गड़बड़ है तो वो आप बदल नहीं सकते, सिर्फ जेंडर और कैटेगरी ही बदल सकते हैं। अगर कुछ है गलत तो वो नीचे आप कमेंट करके बता दीजिए। फॉर्म पे बहुत लोग कह रहे हैं कि आधार नंबर गलत प्रिंट होकर के आ गया, तो उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन फिर दिक्कत की बात तब आती है जब आप जो है मेनली अपना एडमिशन कराने जाते हैं तो वहाँ पे दिक्कत होता है। हालांकि आगे सब मैनेज हो जाएगा, कोई भी इशू होगा तो आप बने रहिए हमारे साथ, दिक्कत होगा तो आपको वीडियो बना करके इन्फो करते रहेंगे। तो तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद। और इनका जो ऑफिशियल मेल है उस पर आप जो मेल वगैरह भी कर सकते हैं, आपको इनका ऑफिशियल मेल वगैरह जो है एडमिट कार्ड के ऊपर दिखाई दे जाएगा, वहाँ से आप इनको ऑफिशियल मेल भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।